अखिल भारतिय हिंदू महासभा के पदाधिकारी और कारेकरताओं ने कल अलीगर के गांधी पार्क थाने में पहुँचकर मौलाना तौकी रजा के विरुद शिकायत दर्ज कराने की तहरीड दी। मौलाना तौकी रजा पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के खिलाब अपशब्द बोलने का आरोप लगा है। मौलाना तौकी रजा एक आतंकवादी है और उसके खिलाब देश द्रोहों के तहत मुकदमा दर्ज होना चाहिए। आखिल भारतिये हिंदू महासवा से जुड़ी हुई अन्डपूर्णा भारती ने इस दौरान कहा कि मौलाना तौकी रजा ने बरेली में आपत्ति जनक बयानबाजी करते हुए हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी को चेताबनी दी है। हमारे संबिधन की उसने धज्जियां उड़ाई हैं। हमारे माननिये प्रधानमंत्री मोधी जी को जिस प्रकार से उसने चेताबनी दी है और बटवारे की बात कही है ऐसे में उसके विरुद देश द्रोह का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। उन्होंने कहा कि ऐसे ही लोग हैं जो देश में बेमनस्तिता फैलाना चाहते हैं। अन्यपूर्णा भारती का कहना है कि अगर दस दिन में उसकी गिरफतारी नहीं होती है तो हम बरेली में जाकर अंशन करेंगे। तो हिंदों को सर चुपाने की जगे नहीं है। और कल भी उसने यह कहा है कि अगर साथ में रह सकते तो हमें एक नया देश दे दिया जाए। यह जो व्यक्ति है इसकी बाते जो है जिस तरीके से इसने देश के प्रदान मंत्री जी को चेतावनी दिये तो हम सब की नयतिक दायत है हम उसके खिलाफ एफ़ यार देने के लिए आए हैं। देश द्रो का मुकदमा ततकाल प्रभाव से इस पर लगाया जाए क्योंकि यह जो बाते हैं यह आतंक वाली बाते हैं जिससे प्रतीत होता है कि यह कोई मौलाना नहीं यह आतंक वादी है। क्योंकि ऐसा आतंक वादी और ऐसे आतंक वाले जो बाते हैं यह बरदाश नहीं की जाएंगी इस देश में प्रधान मंत्री सर्वमाने हैं मोधी जी के विरुद्ध जो भी उनको चेतावनी देने की कोशिश करेगा एक सेनिक के रूप में हम सबसे पहले उससे लड़ने को करते हैं